नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका इस YouTube channel पर स्वागत करता हूं। अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साइड में दिए हुए बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आगे आने वाला प्रत्येक अपडेट आप तक सबसे पहले और आसानी से पहुँच सके। आज हम बात करने वाले हैं स्कूल शिक्षा में वरिष्ठ अध्यापक की भर्ती परीक्षा हो चुकी है, उसका अंतिम परिणाम अभी तक जारी होना शेष है। हालांकि अब जल्द ही आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा, क्योंकि जो कल परसों जो मेरिट लिस्ट आई है, यानी कि जो कट ऑफ जारी की गई है, उसके आधार पर अब आधे स्टूडेंट को क्वालिफाइड किया जाएगा और उसके बाद में अंतिम रूप से एक सूची आएगी और उसके बाद में आपकी होने वाली है काउंसलिंग। मतलब काउंसलिंग के माध्यम से आपको ज्वाइनिंग मिलेगी और जो काउंसलिंग के माध्यम से ज्वाइनिंग मिलेंगी कि उस समय आपको जो डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, यानी कि जो डॉक्यूमेंट आप सबके लिए महत्वपूर्ण होंगे, उन सब की हम बात करेंगे यहाँ पे, क्योंकि ये सब ज़रूरी है हमारे लिए। अभी से तैयार रखिए जिन जिनको ये लगता है कि हमारा श्योर सिलेक्शन है, लगभग आइडिया हो जाता है। हमने पिछले सेशन में बताया था कि किस प्रकार से मेरिट अब रहने वाली है। और तो अब आज हम देखते हैं कौन-कौन से आपको प्रमाण पत्र की आवश्यकता रहती है, कौन-कौन से कागजात यानी कि जो दस्तावेज आपको तैयार रखने हैं, उनकी हम चर्चा करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले काउंसलिंग के लिए आपका जो काउंसलिंग लेटर यानी कि जो उसके लिए आपको अलग से लाने की आवश्यकता नहीं होती, वो वहाँ पे मिल जाएगा या फिर वहीं पे ले लेना। और उसके बाद में पहचान पत्र कोई भी एक ले लेना, आधार कार्ड साथ में। और ये बहुत ज़रूरी है विस्तृत आवेदन पत्र जो आपको RPSC की साइट पर जाकर डाउनलोड करना है, उसे दो प्रतियों में भरना है, उसे जाकर जमा करवाना, ठीक है। उसके बाद में दो पासपोर्ट साइज फोटो नवीनतम, ठीक है ना, चार फोटो विस्तृत आवेदन पत्र पर लगेगी और उसके अलावा दो फोटो चाहिए, क्योंकि आपका जो अंतिम रूप से चयन होगा उसके बाद में RPSC में काउंसलिंग होगी और उसके बाद में अंतिम रूप से काउंसलिंग आपकी डीडी स्तर पर होती है, ठीक है ना। उसके बाद में आपको यहाँ पर लगाना है पचास रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर जो विस्तृत आवेदन पत्र पर लगेगा। मतलब ये है कि विस्तृत आवेदन पत्र जो आपको RPSC में जमा करवाने हैं दो प्रतियों में, उस पर एक पचास रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर लगेगा। और उसके पश्चात दसवीं की मार्कशीट और दसवीं कक्षा का प्रमाण पत्र, अगर दो अलग अलग है, क्योंकि आजकल एक ही आ रहे थे कभी, तो उस स्थिति में अलग अलग है तो अलग अलग लगाओगे वहाँ पे। कक्षा बारहवीं की मार्कशीट और कक्षा बारहवीं का प्रमाण पत्र। अगर आपने स्नातक, मतलब स्नातक में आपकी बीए भी हो सकती है, बीएससी भी हो सकती है, बीकॉम भी हो सकती है, यूजी स्तर पर, तो वहाँ पर आपको डिग्री प्रोविजनल या ओरिजिनल जो आपकी आ रखी है, मार्कशीट तीनों साल की और ओरिजिनल या प्रोविजनल डिग्री। और ये अगर आपने इसके अतिरिक्त अगर बीएड के अलावा अगर आपने बीएसटीसी भी कर रखी है तो उसको दिखाना चाहो तो दिखा सकते हो, और बीएड की मार्कशीट और उसकी डिग्री, ठीक है। उसके बाद में अधिस्नातक की डिग्री ये हो गया, और कोई अतिरिक्त शैक्षणिक योग्यता या प्रशिक्षणिक योग्यता हो तो आप उसमें लगा सकते हो, अन्यथा अगर आप मेंशन नहीं भी करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एडिशनल बीए कर रखा है। उसके बाद में अगर आप राजकीय कर्मचारी हो या फिर कोई पटवारी हो, ग्राम सेवक हो या फिर आप थर्ड ग्रेड टीचर हो, तो वहाँ पर आपको एक एनओसी लेनी होती है विभाग से। मूल निवास प्रमाण पत्र, इसकी कोई अवधि नहीं होती है, एक बार ही बनता है। जाति प्रमाण पत्र अगर आप ओबीसी से या एमबीसी से हो तो काउंसलिंग दिनांक से एक वर्ष पुराना चलेगा, और तीन साल पुराना है तो शपथ पत्र देना होता है, ऐसा प्रावधान किया गया है। और विवाह पंजीयन प्रमाण पत्र यदि विवाह 2005 से पहले का है तो शपथ पत्र भी लगेगा। अगर आप दिव्यांग है तो आपको दिव्यांग का प्रमाण पत्र लगाना पड़ेगा। यदि आप तलाकशुदा है तो आपको प्रमाण पत्र देना पड़ेगा। यदि आप विधवा है तो आपको पति का मृत्यु प्रमाण पत्र और पति पत्नी होने का प्रमाण पत्र जैसे राशन कार्ड या विवाह पंजीयन प्रमाण पत्र देना पड़ेगा। अगर आप एक तलाकशुदा है और विधवा होने के पचास रुपये स्टाम्प पेपर लिखा कर नोटेरी करवा कर लाना है कि मैंने पुनर्विवाह नहीं किया, मतलब अगर आप तलाकशुदा है तो ऐसी स्थिति में आपको पुनर्विवाह के लिए लिखवाना पड़ेगा। यदि आप एक भूतपूर्व सैनिक है तो उसका प्रमाण पत्र दोगे। यदि किसी डॉक्यूमेंट में नाम, पिता का नाम आदि में कोई वर्तनी अशुद्धि है तो शपथ पत्र देने की ये नाम दोनों ही मेरे हैं, ठीक है। और अंतिम संस्था जहाँ से आपने अंतिम क्लास पास की है तो वहाँ से आपको चरित्र का प्रमाण पत्र लाना पड़ेगा। और दो उत्तरदायी व्यक्तियों से जारी दो चरित्र प्रमाण पत्र देने पड़ेंगे। और ये सब सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट है ये ओरिजिनल भी साथ में लाने हैं। इन सब डॉक्यूमेंट की अटेस्टेड एक को फोटोकॉपी सेट भी साथ में लेके आनी है। मतलब ये है कि दो प्रतियों में आपका विस्तृत आवेदन पत्र भरना है, उसके साथ ये सारी चीज़ें लगानी है। उसके बाद में RPSC जिस दिन निश्चित करेगी उस दिन आपको वहाँ पर जाना है और काउंसलिंग के रूप में वहाँ जाना है। उसके बाद में अंतिम रूप से आपकी सूची निदेशालय को भेजी जाती है और डीडी स्तर पर हो सकती है, तो वहाँ पर आपको काउंसलिंग के माध्यम से पदस्थापन दिया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।